हेलो दोस्तों नमस्कार न्यू इस्टेडी प्लानेट में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान ये जागरुकता से सबंधित कुछ महतुपूर प्रशनों पर तो बिना वक्त गवाए हुए आयो शुरू करते हैं आज का वीडियो और लेते हैं अपना पहला प्रशन है हमारा पहला प्रशन है भारत का प्रथम ब्रिटिस गवार्नर जनरल कौन था भारत का प्रथम ब्रिटिस गवार्नर जनरल कौन था विकल्प है आपके चार विकल्प हैं लाड विलियम वेंटिक सी राज गोपालाचारी लाड कैनिंग सुकुमार सेन तो कौन सा उत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा तो सही उत्तर हो जाएगा बिकल्प A लाड विल्यम वैंटिक सी राज गोпालाचारी की अगर बात करें तो ये प्रतम भारती गवर्नर जंटरल थे प्रिटिस काउन था लाड विल्यम वैंटिक लाड कैनिंग की बात करें तो प्रथम वाय सराय थे और सुकुमार सेन की अगर बात की जाये तो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे ठीक है दूसरा प्रश्ण है हमारा निमनलिखित में से कौन समविधान सभा का अस्थाई अध्यक्ष बना बिकल्प है आपके डाक्टर सर्वपली राधा कृष्णन, डाक्टर राजेंदर प्रसाद, सचिदानन्द सिन्हा, डाक्टर भीमराव अंबेटकर कौन सवत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा अस्थाई अध्यक्ष की बात हो रही है तो यहाँ पे बिकल्प भी हमारा सही हो जाएगा डाक्टर राजेंदर प्रसाद अगर बात की जाए डाक्टर सर्वपली राधा कृष्णन की तो यह प्रथम भारत रत्न पुरसकार भीजेता थे भारती ठीक है सचिदनन्द सिन्ह की बात करें तो यह भी समविदान सभा के अध्यक्ष थे लेकिन आज थाई और उसके बाद अगर बात की जाए डाक्टर भीमराव अमबेटकर की तो यह समविदान सभा की प्रारूप समित के अध्यक्ष थे ठीक है नेक्स्ट है निमनलिखित में से कौन भारत की प्रथम महिला लोग सभा अध्यक्ष थी बिकल्प है सुचेता केपलानी, मीरा कुमार, प्रतिभाद एवी सिंग पाटिल या फिर सरोजनी नाइडू तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे मीरा कुमार बिकल्प भी सुचेता केपलानी की अगर बात की जाए तो यह प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी प्रतिभाद एवी सिंग पाटिल की अगर बात की जाए तो प्रथम महिला राज्यपाल थी नेक्स्ट है डूरंड रेखा किसके किसके मद्धिकी रेखा है डूरंड रेखा किसके किसके मद्धिकी रेखा है विकल्प है आपके भारत और अफगानिस्तान भारत और चीन भारत एवं बंगलादेश या फिर बंगलादेश और ट्रिपुरा तो डूरंड रेखा किसके क इसके मध्य की रेखा है तो सही उत्तर हो जाएगा भारत और अफगानिस्तान के बीच की भारत और चीन के बीच की रेखा को क्या कहते हैं मैक मोहर रेखा कहते हैं भारत एवं बांगलादेश के बीच की रेखा को क्या कहते हैं रेड कलिफ रेखा कहते हैं और बांगलादेश और त्रिपुरा के भी इसकी रेखा को क्या कहते हैं शोने रेखा कहते हैं ये भी आप जानते रहिए नेक्स्ट है राष्टी महिला आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी बचेंद्री पाल, किरडवेदी, जयंती पतनायक या फिर अन्ना चंडी तो कौन सा उत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा तो सही हो जाएगा विकल्प सी जयंती पतनायक बच्छेंद्री पाल की अगर बात की जाए तो ये क्या थी माउं टेयोरिस्ट पर पहुँचने वाली प्रथम भारती महिला किरडवेदी की बात की जाए तो प्रथम महिला IPS और अन्नाचंडी की अगर बात की जाए तो प्रथम महिला न्यायाधी स्थी अगला question है सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग कौन सा है सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग कौन सा है NH 10, NH 14, NH 7 या फिर NH 44 तो कौन साउतर यहाँ पे सही हो जाएगा विकल्प D यहाँ पे सही हो जाएगा NH 44 कहां से कहां तक कश्मीर से कन्या कुमारी तक अगला क्वेश्टन है क्वेश्ट निवारर दिवस कब मनाया जाता है क्वेश्ट निवारर दिवस कब मनाया जाता है विकल्प हैं आपके 30 जनवरी, 3 मार्च, 1 दिसंबर या फिर 29 अगस्त को तो कौन सा विकल्प यहाँ पे सही होगा विकल्प एस ही हो जाएगा 30 जनवरी को मनाया जाता है question इवारण दिवस 3 मार्च को भी कुछ है 3 मार्च को विश्व मन्य जीव दिवस मनाया जाता है 1 दिसंबर को सबको पता होगा 208 दिवस होता है और 29 सगस्त को राष्टी ये खेल दिवस होता है ये भी important है जान लीजिए आप next है निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर अमरित सर यानी पंजाब में है विकल्प है आपके स्वड मंदिर जगनाथ मंदिर कोडार्क मंदिर और लक्षम्र मंदिर कौन सा मंदिर अमरित सर में है तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही हो जाएगा तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे स्वड मंदिर लेकिन अगर पूछा जाए कि जगननाथ मंदिर कहां पे है तो जगननाथ मंदिर है पुरी उडिसा में कोडार्क मंदिर ये भी वहीं पे है पुरी में उडिसा में और लक् पाटमांडो या फिर कोलमबो कहाँ पे है तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बिकल्प बी मनीला मनीला कहाँ पे है फिलिपिन्स में है अस्थापना कब हुई थी उनीस सो सरसट में 1967 में अस्थापना हुई थी किसकी ACI विकास बैंक की मुख्याले कहां पे है इसका ACI विकास बैंक का मनीला में है जो की किस देश में है फिलिपिन्स में है अगला है भारत के राज्यों में सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है गुजरात, मुंबई, केरल या फिर आंधर प्रदेश कौन सा उत्तर सही हो जाएगा तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा गुजरात विकल्प A. भारत की राजियों में सबसे लंबी तट्रेखा कि अगर बात की जाए तो गुजरात की जो तट्रेखा है सबसे लंबी है Next है केनवरा किस देश की राजधानी है? केनवरा किस देश की राजधानी है? विकल्प है आपके New Zealand, Australia, Canada या फिर Denmark कहां की है? केनवरा राजधानी है, आस्टेलिया की विकल्प भी यहां पे सही हो जाएगा New Zealand की राजधानी कहां पे है? तो उतर हो जाएगा Wellington, Canada की राजधानी, Ottawa और Denmark की राजधानी, Copenhagen Next है, प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन था? प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन था? विकल्प है आपके प्रथम ग्यान पीठ पुरसकार प्राप्त भारती थे राकेश सरमक की अगर बात करें तो अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम ग्यक्ति थे भारत के और मानेक्ष्षा की अगर बात करें तो प्रथम फेल्ड मार्शल थे अगला question है निमनलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है दिकल्प है आपके राश्री महिला आयोक की प्रत्म महिला अध्यक्ष जैनती पतनायक थी भारत रत्र से सम्मारित प्रत्म महिला इंदिरा गांधी थी ग्यान पीट पुरसकार से प्रावत प्रत्म महिला असा प्रथम भारती मिस यूनिवर्स यह सही नहीं है यहां पे रीता फारिय नहीं बलकि सुस्मिता सेन होगा ठीक है अगला क्वेशन है निमनलिखित पूष्टकों और उनके लेखकों में कौन सुमेलित नहीं है रवींद्रनाट टेगोर गीतांजली सलमान रुष्दी मिडनाइ चिल्रेन शसी थरूर पैक्स इंडिया समाइल किरड़ देशाई आनमाई टर्म्स तो यहां पे पूछा है कि कौन सुमेलित नहीं है रवींद्रनाट टेगोर की रजना है गीतांजली यह भी सही है सलमान रुष्दी मिडनाइट चिल्रेन यह भी सही है सशी थरूर पैक्स समाइल यह भी सही है किरड़ देशाई आनमाई टर्मस यह सही नहीं है यही सुमेलित नहीं है आनमाई टर्मस के जो लेखक है वो कौन है वो है शरत पवार किरड़ देशाई नहीं है नेक्स्ट है इस्टाग होम समझाता कब हुआ था इस्टाग होम समझाता कब हुआ था विकल्प है आपके 1972, 2004, 1992 या फिर 2002 तो यहाँ पे कौनसा विकल्प सही होगा विकल्प यहाँ पे ए सही हो जाएगा इस्टाग होम समझाता कब हुआ था 1972 में 2004 में भी कुछ हुआ था इसा, 2004 में भी हुआ था, 40 को सम्मेलन। यह इस्टाग को सम्मेलन। अगला है निमनी लिखित में से कौंसा पुरसकार खेल से संबंधित नहीं है। ध्यान चंद पुरसकार, अर्जुन पुरसकार, द्रोड़ाचार पुरसकार या फिर तुलसी पुरसकार तो कौन सब यहाँ पे खेल से संबंधित नहीं है तो ध्यान चंद पुरसकार, अर्जुन पुरसकार, द्रोड़ाचार पुरसकार यह सब खेल से संबंधित है यहाँ तुलिसि पुरस्कार जो है वो खेल से संबंधीत नहीं है, बलकी फिल्म और कला से संबंधीत है, कौन? तुलिसि पुरस्कार अगला है केंद्री आवसदी अनुसंधान संस्थान कहा परिस्ति थै लखनव में, नई दिली में, शिमला में या फिर कटक में तो यहाँ पर जो सही उतर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा लखनव में केंद्री और शदी अनसंधान संस्थान इस्तित है नई दिल्ली में भी कोई संस्थान है नई दिल्ली में भारती क्रिसी अनसंधान संस्थान है शिमला में क्या है शिमला में है केंद्री आलू अनस तो यहाँ पे जो इसका मुख्याला है वो है विकल्प सी ग्लेंड अगला है इकबाल सम्मान कौन प्रदान करता है इकबाल सम्मान कौन प्रदान करता है उत्तर प्रदेश सरकार, भारत सरकार, मध्य प्रदेश सरकार या फिर साहित एकेडमी तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही हो जाएगा तो यहाँ पे जो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी मध्य प्रदेश सरकार इकबाल सम्बान प्रदान करती है अगला और आखरी प्रशन है इस वीडियो का निमनलिखित में से कौन हरित ग्रीह गैस है यहां पर उप्रोक्त सभी सभी हो जाएगा मीथेन जलवास्प और क्लोरो फ्लोरो यह सभी हो जाएगा तो यहां पर विकल्पड़ी हमारा सभी हो जाएगा ठीक है